Hello everyone, welcome back to the channel इस वीडियो में बात करेंगे, एस एक hack के बारे में जिसमें आप group 2 में intermediate के group 2 में only 2 paper में exemption लाके 4 paper को clear कर सकते हो detail में बात करेंगे, आप सब इस request है कि वीडियो को पूरा देखना, कहीं पर इसके बात करना, अगर आपको वीडियो पूस ना है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जाना, ठीक है पहले बात करते है, group 2 old slivers में कितने paper है और new slivers में कितने paper है old में बात करेंगे तो 4 paper है ठीक है, उसमें एक advanced account auditing EISM और EISM और FMR ECO और group 2 new slivers की बात करें तो उसमें advanced accounts है ही नहीं उसमें है costing उसमें है आपके लिए एक FM और ECO और एक auditing ठीक है अब देखो, CA prevention सर्मा सर क्या बोलता है इसके regarding अगर आप only advanced accounts में appear हो जाओ, FM और उसमें EISM में appear हो जाओ, कुछ लिखो में नहीं न और आप auditing और FM और ECO में 60% marks लियाओ तो आप group clear कर जाओगे आने वाला, 120 number में clear कर जाओगे इसके निची है कि देखो, यह video है इसको आप done से देख लेना आपको और भी जाँ समझ में आजएगा ओली दो पेपर में exemption लागे आप चारो पेपर को clear कर सकते है है कही है क्योंकि देखो आप समझो group 2 में coasting जिसको आपने group 1 में आपने पहले ही complete कर ली होगी group 1 पहले pass कर लिया होगा तो coasting आपके लिए exempt हो गई अब बचा उसमें advance accounts है ही नहीं group 2 में अब उसमझे auditing जिसको आपने पहले ही exempt कर दी थी FME को पहले ही exempt कर दी थी तो आप खुद दिमाग लोगा उसमें आप पहले ही pass कर चुके हो जो pass हो चुका है उसमें आपको कैसा डर ठीक है और भी detail में जानना चाते हो इस tweet का link में डाल दूँगा description में आराम से देखते रहें ना अगर आपको वीडियो पुसंद है तो वीडियो को लाइक करके जरूर से जाना चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो फटा फट जाओ उस subscribe पहल लो क्योंकि आपको सुए के regarding सारी updates यहीं चैनल पर देखने को लेगी आफे हम मिलें के अगरे वीडियो में